रेप कर रहे हैं तालिबानी, क्या उसके लिए एक बिलियन डॉलर की मदद करी जाए तालिबान की?
आप देख रहे हैं Yeh Desh Hai Hamara अमीश देवगन के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Yeh Desh Hai Hamara. इस पूरे हफ्ते तालिबान को लेकर बहुत सारी खबरें आई, लेकिन सबसे बड़ी खबर वही थी जब तालिबान में धमाके हो गए और वहां पर जो सामान्य प्लेन जा रहे थे उन पर भी अटैक हुए। यानी कुल मिलाकर चंद ही दिनों में तालिबान की सोच क्या है, मानसिकता क्या है, वो सबको पता थी, लेकिन वो प्रमाणित हो गई। लेकिन हमारे देश में तालिबान के पैरोकारों को जो हमारे कार्यक्रम में आए और लगातार तालिबान के पक्ष में बोलते रहे, गाए बगाए लेफ्ट से राइट से उसका समर्थन करने की भरपूर कोशिश करते रहे, आज उनको एक्सपोज करने का दिन है। इस हफ्ते Yeh Desh Hai Hamara में हम तालिबानी सोच पे वार करेंगे, क्योंकि तालिबान से खतरनाक उसकी वो सोच है जो भारत में कुछ लोग आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं कि भारत को मदद करनी चाहिए तालिबान की, किस काम के लिए? जो वहां पर वो औरतों बच्चियों के साथ कर रहे हैं, जो बच्चों के साथ सलूक कर रहे हैं, उसके लिए मदद करनी चाहिए। इसीलिए हम कहते हैं जो तालिबान का यद्दा, यार है वो इंसानियत का गद्दार है। आज Yeh Desh Hai Hamara में उसी की होगी बड़ी बात।
पहला धमाका, दूसरा धमाका, तीसरा धमाका, तीन सीरियल धमाकों से काबुल एयरपोर्ट दहल उठा। इस आतंकी हमले में 100 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई, 200 से ज्यादा घायल हो गए। मारे गए लोगों में 13 अमेरिकी सैनिक भी शामिल हैं। 15 अमेरिकी सैनिक बुरी तरह जख्मी हैं। पहला धमाका काबुल एयरपोर्ट के एबे गेट के पास उस वक्त हुआ जब वहां लोगों की भारी भीड़ जमा थी। भीषण धमाके से काबुल एयरपोर्ट दहल गया। लोगों के चीखने चिल्लाने की आवाजें आने लगी और इसके बाद गोलियों की आवाज से पूरा इलाका थर्रा उठा। कुछ देर बाद ही दूसरा धमाका बैरन होटल के बाहर हुआ। दहशत से भरे लोग इधर-उधर भागने लगे। इसके कुछ ही देर बाद फिर से एयरपोर्ट के पास धमाका हुआ। धमाके की जिम्मेदारी खूंखार आतंकी संगठन आईएसआईएस ने ली।
We will not forgive. We will not forget. We will hunt you down and make you pay.
कहाँ जाएगा afghanistan का स्थिति कोई बता नहीं सकता। तो सरकार का जो पॉलिसी है ठीक ही है, वेट एंड वॉच।
इंसानियत को रौंदने वाले ये धमाके उन तमाम लोगों की गाल पर जोरदार तमाचा है जो ये कहते थे कि तालिबान राज afghanistan की जनता के लिए बेहतरीन साबित होगा।
वो afghanistan में जैसे चले, अगर तालिबान हमारे साथ अच्छे हैं तो हमें उनका सिर्फ आदर नहीं करना चाहिए, हमें उन वक्त भेंट देनी चाहिए। एक बिलियन डॉलर दे दो भारत सरकार की तरफ से।
कायम रहते हैं तो हमें बात करना होगा, और अगर हम बात तो नहीं करते हैं तालिबान से तो देश का नुकसान होगा।
तो चूंकि afghanistan अभी सैकड़ों किलोमीटर दूर है, वो हमें डायरेक्ट नुकसान नहीं पहुंचा रहा है, या उन्होंने कभी नहीं कहा कि भारत हमारा दुश्मन है।
यूनाइटेड नेशंस ने, यूएस ने, इंडिया ने, किसी ने नहीं कहा कि तालिबान एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है।
वो उनका देश है, उनके हालात क्या हैं, उनको किस तरह पाबंद किया गया, 20 साल तक उन पे जुल्म किया गया। इंतजार तो करिए कि वो क्या कह रहे हैं।
वैसे तो आईएसआईएस को तालिबान का दुश्मन माना जाता है, लेकिन afghanistan के पूर्व उपराष्ट्रपति अमरुल्ला सालेह खुद ये कह रहे हैं कि काबुल धमाकों में आईएसआईएस और तालिबान की मिली भगत है। लेकिन एक तरफ ये हमला है तो दूसरी ओर afghanistan की जनता पर तालिबानी क्रूरता जारी है। ऐसे में सवाल उन लोगों पर उठता है जो भारत की धरती पर खड़े होकर क्रूर तालिबानी सोच का समर्थन करते हैं। तालिबान के खिलाफ फेसबुक पोस्ट लिखने पर केरल के विधायक एम के मुनीर को जान से मारने की धमकी तक दी जाती है। तो आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस।
आइए तालिबान के राज में तबाही का एक विश्लेषण देखते हैं। चंद दिनों में ही तालिबान 2.0 की बड़ी पोल खुल चुकी है, देश और दुनिया के सामने है। तालिबान राज में आतंक का एक कॉकटेल तैयार हो रहा है जिसमें आईएसआईएस भी है, जिसमें लश्कर तैयबा भी है, जिसमें जैश ए मोहम्मद भी है, जिसमें कई है। अलग अलग आतंकी संगठन afghanistan में सक्रिय हुए हैं। हालात काबू नहीं हुए तो आतंकी हब बन जाएगा afghanistan, जो कि बड़ा प्राइम फोकस की बात है। कोई भी तालिबानी फैसला अफगान जनता के हित में नहीं है। खून खराबा और महिलाओं पर अत्याचार यह चरम पर पहुंचा है और यह सबसे ज्यादा दुखद घटना है जिसको देखकर दुनिया दंग है। लेकिन तालिबानियों का यह मेन और कोर एजेंडा है। क्या तालिबान के पैरोकार अब आंखों से पट्टी हटाएंगे? जो लोग तालिबान को बधाई दे रहे थे, जो तालिबान को कई बिलियन डॉलर की मदद की भारत सरकार से गुहार लगा रहे थे, क्या उनको अब अकल आएगी? मेरे साथ बात करने के लिए आज की चर्चा में गौरव भाटिया हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, मेरे साथ शहजाद पूनावाला हैं, जाने माने राजनीतिक विश्लेषक, मेरे साथ तस्लीम रहमानी हैं, एमपीसीआई के अध्यक्ष, उनका अभिनंदन है। माजिद हैदरी मेरे साथ इस चर्चा में है, आ, आ, मेरे साथ शोएब जमई है, अध्यक्ष इंडियन मुस्लिम फाउंडेशन के। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। एक एक मेहमान से मेरा निवेदन है कि एक दूसरे के ऊपर ना बोले और शिष्टाचार से पूरी की पूरी बात करें, तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। सीधा चलता हूं शोएब जमई के पास। शोएब जमई, आपके एक मैं बाइट प्ले करना चाहता हूं जो आप कुछ दिनों पहले हमारे कार्यक्रम में आए थे और आपने जो कुछ कहा था वो बाइट मैं प्ले करता हूं और अब आपसे आप तब मैं आपके विचार डालता हूं। आइए प्ले बाइट प्ले करिए शोएब जमई की।
तो चूंकि afghanistan अभी सैकड़ों किलोमीटर दूर है, वो हमें डायरेक्ट नुकसान नहीं पहुंचा रहा है, या उन्होंने कभी नहीं कहा कि भारत हमारा दुश्मन है।
अरे भारत के दुश्मन, ये तो इंसानियत के दुश्मन है शोएब भाई। अब आपको पता लग रहा है इंसानियत के कितने बड़े दुश्मन है ये। शोएब जी 40 सेकंड आपके।
देखिए अमीश भाई, सबसे पहले तो आप लोगों ने हमें कहा कि भाई ये तो सेकुलर गैंग है। अच्छी बात है जी, हम सेकुलर हैं, इस देश के सेकुलर संविधान है तो हम सेकुलर हैं। आपने कहा ये लिबरल गैंग है, ठीक है, लिबरल है, हम कट्टरवादी नहीं है, लिबरल है, बहुत अच्छी बात है, मेरे लिए फख्र की बात। फिर आपने कहा टुकड़े टुकड़े गैंग, देखिए टुकड़े टुकड़े गैंग तो हम नहीं है, इसमें तो कोई शक की बात नहीं। फिर आप, आप कह रहे हैं कि ये लोग तालिबान प्रेम गैंग है। मैं ये कहता हूं कि मैंने कब कहा कि मैं तालिबान का समर्थन करता हूं या उनका कोई सिंपैथाइजर हूं? मैंने तो कभी भी तालिबान का समर्थन नहीं किया या उनको सपोर्ट किया। हमने सिर्फ सरकार की नीतियों पर सवाल पूछे। हमने ये कहा कि भाई आप तालिबान पे जो आपकी पॉलिसी है वो पॉलिसी में फेल्योर दिखता है।
आपने मेरे कार्यक्रम में क्या कहा?
ट्रियोका प्लस जो बना है उसमें अमेरिका, रशिया, चाइना सारे लोग हैं, लेकिन इंडिया उससे बाहर है।
आपने मेरे कार्यक्रम में बोला तालिबान में ये सब कुछ हो रहा है, भारत में लिंचिंग होती है।
जो दूसरा एक ग्रुप बना जिसमें कोऑर्डिनेशन के लिए बना।
आपने तो भारत को समकक्ष खड़ा कर दिया तालिबान के।
देखिए मैंने ये कहा था कि जो तालिबान, मैं उस पर टिका हूं कि भाई तालिबान हमारे सरहद में आने की उसकी जरूरत नहीं है, वो हमारे देश के लिए कोई इमिनेंट खतरा नहीं है, ना आईएसआईएस कोई खतरा है जो वहां अभी काबुल बम धमाके में जिसका नाम आ रहा है। लेकिन हमारे देश के अंदर जो एक तालिबानी सोच फैल रही है लगातार मॉब लिंचिंग के जरिए से, वो, वो हमको उससे निपटना है।
कोई खतरा नहीं है हमारे देश के लिए, आईएसआईएस कोई खतरा नहीं है, तालिबान हमारे देश के लिए कोई खतरा नहीं है। अरे वो इंसानियत के लिए खतरा है भाई, मानवता के लिए खतरा है।
इस पर तो मैं हमेशा से टिका हूं, मेरा स्टैंड फर्म है उस पर। भाई बेशक मानवता के लिए खतरा होंगे, जैसे अभी काबुल एयरपोर्ट में आईएसआईएस का नाम आया तो आईएसआईएस को कौन सा मुसलमान सपोर्ट करता है? कोई नहीं करता है। लेकिन जो भारत सरकार लगातार तालिबान के साथ बातचीत कर रही है, अभी कल ही जो यहां से खबर आई है कि भारत सरकार देश हित में तालिबान से बातचीत कर सकती है। क्या मेरा सवाल पूछना जायज नहीं है अमीश भाई कि भारत सरकार क्यों कल जी कल बड़े चैनल, मैं नाम नहीं लूंगा, आ, जी आप सुन लीजिए, मैं बस जवाब दे देता हूं।
कहां ये खबर, ये किसने दी है आपको खबर? सरकार के किस मंत्री ने बोला है? किसने बोला कि सरकार देश हित में तालिबान से बात करेगी? ये किस मंत्री ने बोला है? कुछ भी बोलते हैं आप लोग, जो आपके व्हाट्सएप पे आता है वो बोल देते हैं। कोई किसने बोला ये, ये बात किसने बोली कि तालिबान कि तालिबान के साथ सरकार बात करेगी?
आपकी ही राइवल चैनल है, मैं नाम नहीं ले रहा हूं।
ये किसने बोला? आपकी व्हाट्सएप फैक्ट्री में जो बनता है वो बोल देते हैं।
मैं मैं व्हाट्सएप फैक्ट्री नहीं सर, ओरिजिनल, क्योंकि आप, अरे सुनिए ना, आप आपके ही राइवल चैनल है, आपके ही राइवल चैनल है और आपके राइवल चैनल आपके ऑफिस के सामने ही उनकी ऑफिस है, उन्होंने अपने ऑफिशियल में, ऑफिशियल न्यूज में ये खबर चलाया है, खबर चलाया कि भारत सरकार देश हित में तालिबान से बातचीत कर सकती है।
आपको लग रहा है शाहीन बाग से देश चल रहा है क्या? शाहीन बाग की व्हाट्सएप फैक्ट्री में अगर आएगा कि तालिबान से भारत सरकार बात करेगी तो बात कर लेगी क्या? किसने बोला भारत सरकार ने? ना ना ना, देखिए देख देखिए देखिए किसने चैनल ने क्या खबर चलाई उसको आपने कैसे समझा मुझे नहीं पता, लेकिन हमारी सरकार के किसी नुमाइंदे ने ऐसा नहीं बोला कि हम तालिबान से बात करेंगे।
मैंने कहा जब आप बातचीत कर सकते हैं तो मुझे क्यों इल्जाम देते हैं भाई, हमने तो नहीं सपोर्ट किया, मैं तो भारत सरकार से सवाल करता हूं।
उल्टा यह बोला गया यूनाइटेड नेशंस के अंदर जयशंकर द्वारा कि आतंकवाद को जो सपोर्ट मुल्क भी करते हैं वो भी गलत है।
लेकिन सवाल यह है अमीश भाई, जो देखिए जो मॉब लिंचिंग का और इस तरह के जो आतंकी घटनाओं का सपोर्ट करते हैं उस पर तो आपने नहीं सवाल पूछा।
आप सपोर्ट कर रहे हैं तालिबान को, आपने सपोर्ट करा तालिबान को, माजिद हैदरी ने सपोर्ट करा तालिबान को।
नहीं, आप सवाल ये था कि जो कानपुर में हुआ, जो इंदौर में हुआ, उसको सपोर्ट कर, उसको तो सपोर्ट करते हैं।
माजिद हैदरी तो कह रहे थे कई बिलियन डॉलर की मदद करते भारत सरकार।
संबित पात्रा उस दिन मेरे साथ डिबेट में बैठ कर के उसको सपोर्ट कर रहे थे। अब आप बताइए, यहाँ बैठे बैठे ये लोग इन तालिबानियों के, जो भगवा तालिबानी उनको सपोर्ट करते हैं, तो आप मुझसे सवाल करते हैं।
भगवा तालिबानी?
मैंने तो तालिबान का सपोर्ट नहीं किया।
कौन सा भगवा तालिबानी है?
मैंने मैंने यहाँ से सरकार से सवाल पूछे तो मैं देशद्रोही हो गया।
ओके, गौरव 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 भाटिया गौरव भाटिया गौरव भाटिया।
आपने मुझे तालिबानी प्रेम गैंग बता दिया। अगर मैंने सरकार से सवाल पूछ लिया, सर सरकार को मत बचाइए मेरे भाई, सरकार से सवाल पूछने दीजिए। मैं जनता का हिस्सा हूं, विपक्ष का हिस्सा हूं, जन अधिकार पार्टी का राष्ट्र, जन अधिकार पार्टी का, सर सर मैं जन अधिकार, सर मैं जन अधिकार पार्टी का राष्ट्रीय, सर मैं जन अधिकार पार्टी का राष्ट्रीय प्रवक्ता भी हूं, आपको पता होना चाहिए।
भगवा सरकार नहीं है, भगवा सरकार नहीं है, भगवा तालिबानी नहीं है, भगवा भगवा तालिबानी नहीं है। आप रंगों से तालिबान को जोड़ रहे हैं, आप रंगों से अगर तालिबान को जोड़ रहे हैं तो कौन सा रंग आएगा फिर सोचिएगा जरा। इसलिए इसलिए भगवा तालिबानी जिस शब्द का आपने इस्तेमाल किया है वही आपकी सोच को दिखाता है, वही आपके विचार और विमर्श को दिखाता है।
तो हम तो विपक्ष में है ना, मैं तो आधिकारिक तौर पर सवाल पूछ सकता हूं सरकार से, पर आप मुझे सवाल पूछने नहीं देते। मैं जैसे ही सरकार से सवाल पूछना शुरू करता हूं, आप इधर उधर घुमा देते हैं, पूरे डिबेट के मुद्दे को घुमा देते हैं, पूरा हंगामा मचा देते हैं।
सवाल पूछ रहे हैं आप, आप सवाल ही पूछते हैं डेली शाम को कार्यक्रमों में आके सवाल ही पूछते हैं। आज मैंने आपसे सवाल पूछा कि आप तालिबान का समर्थन क्यों कर रहे हैं, आप मुझे बताइए ना, why you are supporting Taliban?
क्यों मचाते हैं सर? आप सरकार के लिए बैटिंग क्यों करते हैं पहले बताइए। आप सरकार के लिए बैटिंग क्यों करते हैं पहले बताइए।
मैं देश के लिए बैटिंग करता हूं और ताउम्र करता रहूंगा, मैं देश के लिए बैटिंग करता हूं और ताउम्र करता रहूंगा।
जब विपक्ष सरकार से सवाल पूछता है तो सर विपक्ष, तो आप बीजेपी के लिए बैटिंग क्यों करते हैं?
आप कुछ कर लीजिए।
आप बीजेपी के लिए बैटिंग मत कीजिए ना, मैं भी तालिबान के लिए बैटिंग नहीं करता हूं।
आपकी समस्या यह है शोएब भाई, आपके पास कठिन सवालों के जवाब नहीं होते तो आप इधर उधर से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप फंस गए अमीश देवगन के आगे, आज आप बच के नहीं जा पाएंगे।
मेरे पास सवाल है, मैंने जवाब दे दिया। मैं नहीं कर रहा हूं तालिबान का सपोर्ट।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड।
देश का कोई भी मुसलमान तालिबान को सपोर्ट नहीं करता, सुन लीजिए, देश का कोई भी मुसलमान तालिबान को सपोर्ट नहीं करता है अमीश भाई, देश का कोई भी मुसलमान, पूरा देश देख रहा है और सुन ले, देश का, देश का कोई भी मुसलमान तालिबान को सपोर्ट नहीं करता है, लेकिन तालिबान से बातचीत भारत सरकार कर रही, मोदी कर, मोदी सरकार कर रही, इसलिए सवाल ये उठना लाजमी है।
शोएब जमाई, शोएब जमाई, कौन किसके लिए बैटिंग करता है मुझे बताने की आवश्यकता नहीं, देश देख रहा है जी, देश देख रहा है। तालिबान के लिए कौन यहां पे बैटिंग बॉलिंग सब करने को तैयार है। आप तो फील्डिंग करने को तैयार है, आपको तो वो ट्वेल्थ प्लेयर नहीं ले रहे, तब भी आप वहां खड़े हैं तौलिया लेकर, लेकिन विषय वो नहीं है। ठीक है, आपने सवाल पूछ लिया शोएब जी।
बहुत बहुत शुक्रिया।
गौरव भाटिया, गौरव भाटिया, जवाब आपका मैं लेना चाहता हूं, लेकिन उससे पहले मैं यह जानना चाहता हूं, काबुल में जो कोहराम मचा हुआ है वो हमने देखा इस पूरे हफ्ते, इस देश ने तालिबान का नंगा नाच देखा है, दुनिया ने नंगा नाच देखा है।
अमीश जी, मैं सबसे पहले एक बात कहूंगा, श्री नरेंद्र मोदी जी ने और हमारे विदेश मंत्री जयशंकर जी ने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया है, भारत सरकार की प्राथमिकता है कि एक एक भारतीय को भारत वापस लाया जाए। और जितने शब्द यहाँ पे उलूल जुलूल बोले बोले गए ना अमीश जी, उससे ज्यादा भारतीय वापस आए हैं भारत में जब से तालिबान ने कब्जा किया है। दूसरी बात जो बड़ी बात है, मैं कह रहा हूं, आपने बार बार पूछा ये खबर कहां से आई अमीश भाई कि भारत तालिबान से बात करेगा, किसी के पास नहीं है। लेकिन यहां पे कुछ तालिबान के बहुत खासम खास लोग रहते हैं, उनके पास सीधा लगता है तालिबान से खबर पहुंच जाती है और तालिबान से हमदर्दी ये रखते हैं। तीनों लोगों को मैं बेनकाब आपके चैनल पे करूंगा एक एक करके। सबसे पहले शोएब जमाई की बारी है। शोएब जमाई तो वो ऐसे हैं कि सच भी नहीं बोल पाते। देखिए इनका ट्वीट है, ये क्या कहते हैं, भगवा आतंकवाद सच्चाई है और तालिबान से तुलना करते हैं। तो मैं शोएब जमाई से एक बात कहूंगा, ये जो हिंदू है ना देश का, ये बहुत सहिष्णु है और इसीलिए ये देश पंथ निरपेक्ष है और आप यहां पे गाली दे के भी जी पाते हैं। दूसरी बात, आपका ट्वीट झूठा पढ़ देता हूं। आपने लिखा है तालिबान हमारा दुश्मन नहीं है, वो आपके जो इंटरेस्ट है उसको बहुत मानता है।
देंगे क्या गौरव जी, आप धमकी दे रहे हैं क्या मुझे? नहीं नहीं, ये सहिष्णु होने का मतलब क्या है?
एक मिनट, मैं अपनी बात पूरी कर लूं।
क्या गला काट देंगे हमारा? नहीं, आप तालिबान से मुसलमानों की तुलना करें तो बहुत अच्छा।
ये गलत बात है। अमीर जी इनको चुप करा लीजिए, ये दो कौड़ी की बहस करेंगे तो मैं कोई इनसे बहस नहीं करूंगा, प्लीज।
आप तालिबान से नहीं नहीं, मुसलमानों की तुलना आप तालिबान से करते हैं, मुसलमानों को आप तालिबान प्रेमी बताते हैं, तो आपका तो यहां से किसी ने नुकसान नहीं किया।
जब ये बकवास करते रहे तो हम सुनते रहे, आप बोलेंगे ये आ जाएंगे, इनको लगेगा इनकी टीआरपी बन जाएगी।
और मैंने यहां से भगवा, जब भगवा पे सवाल उठाया, जब इन सैफरॉन तालिबानाइजेशन पर सवाल उठाया तो आपके पेट में दर्द हो रहा है सर।
ये वो सपोले हैं कि दूध पिलाओ तो चाट लेगा, आसीन के सांप की तरह है। अब चुप कराइए इनको तो एक्सपोज करूं। अरे चुप कराइए तो मैं बोलूंगा। अमीर
कीजिए
बोलिए गौरव जी, बोलिए।
जी मेरी शान के खिलाफ है ऐसे लोगों के साथ बोलूं, प्लीज चुप कराइए।
ना, मैं कर रहा हूं, ये ये देख लीजिए, ये ये खबर है मेरे पास। अरे भाई चैनल का नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन मैं बता दे रहा हूं, ये एबीपी न्यूज ने चलाया है कि भैया भारत सरकार बातचीत कर सकती है देश हित में।
अमीर जी आप चुप कराएंगे तब मैं बोलूंगा, वरना आप ये जो मुक्का चला रहे स्क्रीन पे ये चलता रहेगा। मेरी शान के खिलाफ है, मैं इनसे नहीं बात करूंगा।
नहीं नहीं चल, अरे अरे लड़ लीजिए ना, मुकाबला कर ही लीजिए।
अभी इनका ट्वीट पढ़ूंगा, इनकी हवा निकल जाएगी, कभी ये बीच में बोल लूं।
गौरव जी भाग क्यों रहे हैं? रिंग छोड़ के भाग रहे हैं क्या गौरव भाई?
अभी अभी करूंगा, एक पंच में नॉकआउट होगा, चिंता ना करो।
रिंग छोड़ के क्यों भाग रहे हो? मैंने चला दिया ना, देखो ये खबर है
सुनो तो, सुनो तो,
अच्छा ठीक है,
ऑफिशियल,
सुनो
एक एक करके।
ये एबीपी न्यूज ने चलाया है अपने ऑफिशियल ये पेज पर कि भारत सरकार, भारत सरकार का रुख
सुनो, ये अमीर जी सही नहीं है, उचित नहीं लगता ये।
अच्छा शोएब जमाई, आप आप अब आप शांत होइए।
तालिबान के प्रति थोड़ा नरम दिख रहा है और तालिबान।
शोएब जमाई का ऑडियो ऑफ करिए। गौरव भाटिया, आप अपनी बात को, अपने वक्तव्य को समाप्त करिए, then Majid Hyderi and Shehzad Poonawalla.
हाँ प्लीज। देखिए अमीर जी, एक सभ्य चर्चा में कुछ नियम होने चाहिए। ये बहुत इन्होंने बोला उलूल जुलूल, हम सुनते रहे, हमारी बारी आई एक लाइन में कूद पड़े। मैं इनको एक्सपोज करना चाहता हूं देश के सामने, आपकी मदद से, बीच में ना बोले बस। देखिए इनका ट्वीट है, पढ़ रहा हूं, इनकी सोच देखिए आप। तालिबान के लिए लिखते हैं they are not enemy to India. अभी आपके चैनल पे कह रहे थे हमने समर्थन नहीं किया, और अगली लाइन जो पढ़ रहा हूं आप इस पे ध्यान दीजिए, कहते हैं they respect your interest. Your मतलब आपका और मेरा, ये ये योर में नहीं आते, ये अलग है, ये तालिबान के साथ खड़े हैं। भारत की धरती में रहेंगे, खाएंगे यहां का दूध मलाई खाएंगे यहां की, बात करेंगे तालिबान की। और सुनिए, आपके लिए कह रहा हूं, जब चलेगा रामबाण उड़ जाएगा तालिबान। याद रखना ये भारत है, भारत अगर फूंक देगा ना तो जैसे पाकिस्तान के दो टुकड़े किए थे तो तालिबान को भी सबक सिखा सकता है। अगर भारत की धरती पे रहते हो तो कम से कम भारत की पूजा करो, ना कि तालिबान के गुण गाओ। जब तक भारत सरकार ना बोले तब तक मुंह बंद रखो।
शोएब जमई, मेरा निवेदन आपसे यह है कि तालिबान के साथ ना आप हिंदू को जोड़िए देश के, ना मुसलमान को जोड़िए, ना देश का मुसलमान तालिबानी है, ना देश का हिंदू तालिबानी है।
मैं जवाब देना चाहूँगा अमीश भाई, बहुत गंभीर आरोप लगाए इन्होंने। नहीं नहीं, इन्होंने बहुत गंभीर आरोप लगाए हैं।
एक सेकंड, एक सेकंड, ना किसी रंग को जोड़िए।
मैंने मैंने इस ट्वीट में, मैंने इस ट्वीट में किसी को जवाब दिया।
भगवा भगवा तालिबान, भगवा तालिबानी, भगवा तालिबान नाम का इजाद,
मैंने कहा कि भारत सरकार के जो प्रोजेक्ट वहाँ चल रहे हैं, भारत सरकार के जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं फाइव बिलियन डॉलर के, तैतीस प्रोविंस में जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं वो उसको सेफगार्ड करने के लिए तैयार है।
नाम का इजाद करने के बाद आपको लगता है कि आपने बड़ा तूफान खड़ा कर दिया इस देश में? जी, अब अब आपका विषय समाप्त हुआ, मैं अब बाकी मेहमानों के पास जा रहा हूं।
अब भारत सरकार खुद चाह रही है कि हमारे
मेरे साथ देखिए
क्यों लिखा they
नागरिकों की सुरक्षा हो।
आप,
respect
मैंने
अरे सारे
your
तो कहा कि
नागरिकों की सुरक्षा है,
interest
हमारे इंटरेस्ट को वो सेफगार्ड कर रहे हैं, इसमें कौन सी बुरी बात है।
आपके, आप जैसे नागरिकों की भी तो सुरक्षा हो रही है भारत के अंदर ना,
अब इन्होंने कहा कि खाते,
नहीं, आप नहीं
जो भारत
अरे आप
आते भारत में क्या?
विरोधी बातें कर रहे हैं,
खाते यहाँ का गाते हैं कैलासा का,
जो इंसानियत, जो इंसानियत के विरोध में काम कर रहे हैं।
आप भारतीय हैं ना,
नहीं अमीश
एक सेकंड, विषय में
भारतीय हैं ना, तो हिंदू
भाई इनसे ये
आने दीजिए मुझे प्लीज, मेरा
राष्ट्र की बात क्यों करते हैं?
पूछिए, दे रिस्पेक्ट your interest, मतलब ये योर में नहीं है, इनको तो लिखना चाहिए था they respect our interest.
रिक्वेस्ट है। ओके, मैं इस चर्चा में माजिद हैदरी को लेकर आना चाहता हूं। माजिद हैदरी, ये कितने बिलियन की मदद करी जाए? मैं आपका एक ऑडियो सुनाता हूं, आपकी एक बाइट सुनाता हूं जो आपने मेरे ही कार्यक्रम में बोला, प्लीज व्यूअर सुनिए जरा, और क्या कुछ हुआ है गुरुवार की रात वो भी देखिए।
वो afghanistan में जैसे चले, अगर तालिबान हमारे साथ अच्छे हैं तो हमें उनको सिर्फ आदर नहीं करना चाहिए, हमें उन वक्त भेंट देनी चाहिए। एक बिलियन डॉलर दे दो भारत सरकार की तरफ से।
ये कितने बिलियन डॉलर दे दे कितने बम धमाकों के लिए, रॉकेट लॉन्चर्स के लिए? माजिद हैदरी, इंसानियत सबसे ऊपर का धर्म होता है। कहते हैं कि जिस देश में रहते हो उस देश को मानना, उस देश को अपने ईश्वर की तरह मानना, वो भी सबसे बड़ा धर्म होता है।
अमीश भाई, मैं
लेकिन इंसानियत तो सबसे ऊपर का धर्म है। क्या इंसानियत का दायरा कहता है तालिबान की मदद करनी चाहिए, और आप तालिबान की मदद करा रहे हैं?
अमीश भाई, मैं किसी के बीच में नहीं बोला, मैं शेरो शायरी वाला व्यक्ति हूं, मैं शेरो शायरी से ही शुरू करूंगा। आतंक के खिलाफ दो पंक्तियां जो मैंने अपनी कविता लिखी है उससे शुरू करूंगा। शेर अर्ज किया है, मुलाहिजा फरमाइए। तालिबान को देखा तो ये जाना देशवासियों, राष्ट्रवाद होता है दीवाना देशवासियों। चलो तालिबान की आतंकी आईसिस के खिलाफ मदद करें हम, अखंड भारत का सपना फिर साकार करें हम। अमीश भाई, इस वक्त हमारे पड़ोस में आतंकियों ने हमारे ही पड़ोसी तालिबानों पे हमला किया है। इसके बजाय कि हम उन बेचारे तालिबानों की इस वक्त मदद की बात करें, यहाँ पे हम बता रहे हैं तालिबान को भी आतंकी से जोड़ रहे हैं, उन आतंकियों को जिन पे हमला हुआ है। अरे यहाँ पे मैं आपको याद दिला दूं, दो वर्ष पहले यहाँ पे पुलवामा में आतंकी हमला हुआ था, तो क्या हम उस आतंकी हमले का ब्लेम भाजपा पर चढ़ा दें? जो afghanistan में हमला हुआ है आज, वो तालिबान ने नहीं किया है, तालिबान के खिलाफ आतंकियों ने किया है। तो आज इस चर्चा का विषय होना चाहिए कि तालिबान की मदद कैसे करें।
और तालिबान क्या कर रहा है? और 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 अब ए, ए, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड। अमरुल्ला सालेह जो पूर्व राष्ट्रपति है afghanistan के, मौजूदा में राष्ट्रपति है सालेह, उन्होंने कहा है कि काबुल धमाकों में आईएसआईएस और तालिबान की मिलीभगत है। ये दोनों गुड तालिबान और बैड बॉय और गुड बॉय दिखाने की कोशिश है, और आप इनको एक बिलियन डॉलर की मदद कर रहे हैं औरतों के रेप करने के लिए, बच्चों को मारने के लिए, बच्चों को उठवाने के लिए एक बिलियन डॉलर की मदद कर दी जाए।
देखिए ये मिली भगत, ये मिली भगत अमीश भाई, अमीश भाई ये मिली भगत झूठी कहानियां होती हैं, ये मिली भगत नहीं होती।
इंसानियत का दायरा कहता है ये। औरतों को उठा रहे हैं तालिबानी, बच्चियों के साथ रेप कर रहे हैं तालिबानी, क्या उसके लिए एक बिलियन डॉलर की मदद करी जाए तालिबान की?
बजरंग दल और आरएसएस एक नहीं।
बिल्कुल करनी होगी हमें, क्योंकि वहां पे अब विकास चाहिए, afghanistan को विकास चाहिए।
क्यों करेंगे?
जब हमने बांग्लादेश को मदद की, हम afghanistan को क्यों नहीं करेंगे?
तालिबान को आतंकवाद चाहिए।
ये क्या बात हुई? कोई आतंकवाद नहीं चाहिए बेचारों को। जैसे बांग्लादेश को भारत ने आजाद कराया, वैसे ही वैसे ही आज हमारे तालिबानी आजाद हुए हैं। हमें उनका आदर करना चाहिए और उनकी मदद करनी चाहिए ताकि वो हमारे दोस्त बने।
शहजाद पूनावाला, शहजाद पूनावाला, शहजाद पूनावाला, ठीक है, शहजाद पूना, शहजाद पूनावाला, वैसे तो मदद करनी है तो जिन जिन लोगों को मदद करनी है वो मदद करने के लिए
वो हमारे दोस्त बनने चाहिए हमारे दुश्मनों के खिलाफ।
जी
निकले, किसी ने रोका थोड़ी है। शहजाद पूनावाला,
देखिए अमीश जी, जैसे मैं पहले बता रहा था कि इनको मैं तालिबरल्स भी कहता हूं, इनको मैं एनडीटीवी भी कहता हूं, नई दिल्ली के तालिबान वाले। नई दिल्ली के तालिबान वाले कौन है? वो माजिद हैदरी और शोएब जमाई जैसे लोग हैं जिनका शरीर तो दिल्ली में है पर उनकी आत्मा, रूह और उनकी आस्था वो तालिबान के साथ काबुल में है। मैं आपको कुछ उदाहरण देता हूं और माजिद हैदरी की बातों से मुझे कोई शौक नहीं होता क्योंकि पहले से ये कहते आ रहे हैं। इनको तो ये लश्कर को भी बेचारे कह सकते हैं, जैश ए मोहम्मद को भी बेचारे कह सकते हैं। इन्होंने अफजल गुरु और याकूब मेमन को तो बेचारा पहले ही घोषित कर दिया था, तो उनके लिए तालिबान बेचारा घोषित करना कोई नई बात नहीं है, सोच की बात है। तालिबान एक केवल एक संगठन नहीं है बंदूक वाला, बिना बंदूक वाला संगठन जो है यहां पर बैठा हुआ शरिया का पीआर करने के लिए, वो सोच वाले भी लोग हैं। और उनके बारे में एक चीज नोटिस कीजिए, देखिए ये सोच वाले लोग गाजा में असंतुष्ट है, ये लीबिया में असंतुष्ट है, सीरिया में असंतुष्ट है, इराक में असंतुष्ट है, ईरान में असंतुष्ट है। संतुष्ट कहां है? भारत में, अब अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में। पर ये बोलते किसके खिलाफ है? हिंदू आतंक के खिलाफ, हिंदू तालिबान के खिलाफ। उदित राज भी यही भाषा बोल रहे, भारतीय समाज का तालिबानीकरण हो चुका है। इनकी सोच दरअसल क्या है कि इनको एक्चुअली बनाना है शरिया का राज, और इसीलिए ये बिना बंदूक के तालिबान धारी।
अमीश भाई मैं आना चाहूंगा,
आज मैं इनसे एक ही सवाल माजिद हैदरी से पूछना चाहता हूं।
देखें शहजाद भाई, बजरंग दल और आरएसएस एक नहीं है।
माजिद हैदरी गाजा में जब बम, नहीं नहीं एक सेकेंड माजिद सवाल सुन लो, माजिद माजिद
मैं
अगर बजरंग दल मिलिटेंट आउटफिट है तो आरएसएस मिलिटेंट आउटफिट नहीं है।
सवाल सुन लो, मेरा सवाल सुन लो। गाजा में जब इजराइल, सुनिए ना, सुनिए ना सर, सुनिए मा, माजिद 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 सुन लो, सवाल सुन लो माजिद।
नहीं, गलत बात है ये। आप कभी बजरंग दल के खिलाफ बात नहीं करते, वीएचपी के खिलाफ बात नहीं करते, बेचारे तालिबानों का बदनाम कर रहे हैं।
अच्छा मैं बजरंग दल की बात करते, बजरंग दल की बात करते, बजरंग दल की बात करते, माजिद बजरंग दल की बात करते। बजरंग दल वाले रॉकेट लॉन्चर लेके तुम्हारे पीछे पड़े हैं। बजरंग दल वालों ने बाबर कादरी को मारा। बजरंग दल वाले और हिंदू समाज के लोग जो है वो आए दिन क्या महिलाओं को सिर से लेकर पैर तक टेंट में रखकर चाबुक से मार रहे हैं। अगर ऐसा हाल हो जाए ना माजिद, तो तुम यहां पर नहीं बैठे होते, तुम वहां पर ही बैठे होते।
अरे बजरंग दल तो हर रोज हमें धमकी देता है, भारत में रहना होगा, वंदे मातरम कहना होगा।
और मैं आज तुमसे फिर से सवाल पूछता हूं माजिद, मैं तुमसे फिर से सवाल पूछता हूं माजिद हैदरी, मेरा सवाल सुन लो, तुमसे सवाल है मेरा सवाल तुमसे, अगर तुमको लगता है तालिबान इतना अच्छा है, तुम अपनी बहू बेटी बहनों को वहां पर भेजना चाहोगे क्या?
गोश्त हमारा किचन आके चेक करता है बजरंग दल।
वहां पर तो क्रूरता नहीं है ना, यहां पर ही है सारी क्रूरता, तो भेज दो वहां पर।
भेज दो वहां पर, क्यों नहीं भेजते?
शहजाद भाई, मैं आपके प्रश्न का, मैं आपको तुम तुम करके बात नहीं करूंगा।
ऐलान कर लो कि मैं तैयार हूं, मैं अपनी बीवी और अपने बच्चों को, अपनी बेटियों को, बहनों को तालिबान के यहां पर भेजने को तैयार हूं, बोल दीजिए।
देखें
चलिए मैं आपको चुनौती देता हूं। और वहां पर मुसलमान मारे गए, जो एयरपोर्ट के आसपास 90 लोग मरे हैं वो मुसलमान है।
शहजाद भाई, मैं आपके प्रश्न का उत्तर दूंगा और आपको तुम करके बात नहीं करूंगा।
पर देखिए मुसलमान के लिए इसका दिल नहीं धड़कता, इसका दिल धड़कता है अफजल गुरु के लिए, इसका दिल धड़कता है याकूब मेमन के लिए, इसका दिल धड़कता है आईसिस के लिए, इसका दिल धड़कता है तालिबान के लिए।
अरे बात सुने, मैं आपके प्रश्न का उत्तर देना चाह रहा हूं। देखें, आपकी मानसिकता बिल्कुल गौरक्षक जैसी हो गई, आप मेरी बात नहीं सुनना चाहते।
इसको मुसलमानों से भी कोई लेना देना नहीं है।
अरे मैं आपका प्रश्न का उत्तर देना चाह रहा हूं, सुनिए।
क्या सुने?
आप कह रहे हैं ना मैं फैमिली लेके जाऊं, मुझे कृपया मेरी गाड़ी लेके काबुल तक जाने दीजिए, मैं वहां से तेल भरवा के आता। सत्तर रुपए का बेचते हैं तालिबान तेल, आप यहां पे सौ रुपए का भाजपा खून पीसती है पेट्रोल के नाम पे।
अच्छा एक काम करना, एक काम करना, देखिए तुमको, तुमको सस्ते तेल, सस्ते ते...
मुझे काबुल से कृपया करके गाड़ी का पेट्रोल का टैंक भर के लाने दीजिए। सत्तर रुपए का पेट्रोल बेचता है तालिबान और भाजपा सौ रुपए का बेचती है।
अच्छा अच्छा, जब भेजेंगे भेजेंगे, चिंता मत करो, तुम्हें जरूर भेजेंगे, तुम्हें तो जरूर भेजेंगे, तुम्हें जरूर भेजेंगे। वहां पे सड़कें नहीं है, तुम गाड़ी चलाओगे किस पर?
नहीं, मुझे गाड़ी में तेल भरने के लिए भेज दीजिए या तो मुझे गाड़ी का टैंकर मंगवा दीजिए बस।
तुम गाड़ी चलाओगे किस पर? तुम्हारी सड़कों, सड़कें तो है नहीं, पेट्रोल भरा भरा के कहां जाओगे? देखो वहां पर गाड़ी का केवल एक ही इस्तेमाल है जो कल हुआ है,
एक एक सेकेंड, एक सेकेंड, मैं आ, आप, आपने बोला बजरंग दल जो है, बजरंग दल जो है वो हमारे किचन देख रहा है, बजरंग दल जो है वो हमें वंदे मातरम कहने को कह रहा है।
तुम सड़कें तो है नहीं वहां पे, चलाओगे कहां पे?
मतलब आप सोचिए कि कितनी सोच आ, में विरोधाभास है। इनको तालिबान और बजरंग दल एक जैसा दिख रहा है, जबकि मुझे लगता है कि उन दोनों का कोई
बिल्कुल।
अरे भाई तालि अरे भाई तालिबान यहाँ आकर के कोई मौत।
कंपैरिजन ही नहीं है। एक एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, हियर मी आउट। Yeh Desh Hai Hamara में हमें रुकना होगा एक अंतराल के लिए, लेकिन ब्रेक के बाद भी ये चर्चा जारी रहेगी।
जी, अस क्या है?
भेड़ियों के आगे हमें डाल के, और मैं जो बात कह रहा हूं इस, इसको आप इन्वर्टेड कॉमास में नोट कर लीजिए।
आप तालिबान हैं क्या? आपने कहा अस, हमसे कोई जीत नहीं सकता। मैं ये पूछ रहा हूं, मेरा एक ही सवाल है, मेरा एक ही सवाल है तस्लीम, तस्लीम रहमानी जी, मेरा एक सवाल है, आपने ये कैसे लिख लिया वर्ल्ड कुछ भी बोले अबाउट अस, अस मतलब आप तालिबान हैं, आप तालिबान हैं, आपने कहा बॉर्न टू विन, तालिबान जीतेगा तो आप जीतेंगे।
मैं कह रहा हूं कि हमें, हमें भेड़ियों के आगे, भेड़ियों के आगे डाल के वर्ल्ड कुछ भी बोले, वर्ल्ड कुछ भी बोले,
हम सोचते हैं भारत जीतेगा तो हम जीतेंगे, आप सोचते हैं तालिबान जीतेगा तो आप जीतेंगे।
इस आप या।